यार इस वीडियो में हम पूरी startup से रिलेटेड बात करने वाले हैं। अगर आप एक college के स्टूडेंट हो, आप BCA के हो, BSc IT के हो, बीटेक के, कोई से भी college के स्टूडेंट हो, आप कैसे अपना एक startup स्टार्ट कर सकते हो college में रहकर भी और college के बाद जाकर भी आप कैसे अपना एक startup स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। क्या लीगल फॉर्मेलिटीज़ होती है, आइडिया इंप्लीमेंटेशन कैसे होता है, फंडिंग के लिए हम कैसे रीच करते हैं, ठीक है, सारी चीज़ें मैं यार इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। एक कोर्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से हमें मिलता है उसमें सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन होती है विथ इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स, ठीक है। जो जो मतलब ऑलरेडी अपना एक startup स्टार्ट करते हैं उन्होंने ये कोर्स एक डिज़ाइन किया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। उस कोर्स के बारे में भी बताने वाला हूँ, उसमें सर्टिफिकेट वगैरह भी है, तो सारी चीज़ें मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ related to startup. So make sure you do not miss this entire video. So hey guys, my name is Tushar Badeewal and you watching Tushar Badeewal YouTube channel. तो बिना देरी करे आ जाते हैं यार हमारे टॉपिक पे। तो यार how to start a startup, ठीक है। अगर आप BCA के हो, BSc IT के हो, यार कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने कोई और, और कोई और भी डिग्री हो आपके पास तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। आप एक college के स्टूडेंट हो, आप college के अंदर startup स्टार्ट करना चाहते हो या college के बाहर आप startup को स्टार्ट करना चाहते हो तो आप बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यार ज़रूरी नहीं होता कि startup स्टार्ट करने के लिए हमारे को लाखों रुपए की ज़रूरत होती है, ठीक है। हमारे पास अगर दस, पाँच दस हज़ार रुपये भी हुए, हम दस हज़ार से भी अपना startup स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसको हम धीरे धीरे एक छोटे लेवल पे स्टार्ट करके उसको एक बड़े लेवल तक हम ले जा सकते हैं, ठीक है। तो कैसे होता है, मैं अपना एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। जब मैं फर्स्ट ईयर मेरा ख़त्म हुआ था, मार्च में मैंने अपना एक पहला startup स्टार्ट किया था जो कि था एक coaching of India dot com. जाकर तुम वेबसाइट भी चेक कर सकते हो, ठीक है। उसमें मैंने तीन टीचर्स के साथ कोलेबरेट करा था, ठीक है। उनको पढ़ाना था कॉमर्स की फील्ड में, इलेवन ट्वेल्थ की में। तो कॉमर्स की फील्ड में यार अभी तक कोई नहीं था, ठीक है। अन अकेडमी वगैरह ये सब चीज़ें साइंस को फोकस्ड होती है ज़्यादा, ठीक है। कॉमर्स के लिए स्पेशलाइज्ड कोई इंस्टीट्यूट नहीं था। तो हमने कुछ ऐसा ऐसा कुछ आइडिया था, ठीक है। अब उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए मेरे को क्या लगा, ठीक है, मेरे को एक वेबसाइट बनानी थी। हर काम यहाँ पर ऑनलाइन हो सकता है, तो तुम्हें भी ऐसी चीज़ें देखनी है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि तुम अभी हाथों हाथ इम्प्लीमेंट कर सकते हो लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ में, ठीक है। जैसे कि यार हमारे पास एक वेबसाइट बनाया, अब तुम बोलोगे वेबसाइट बनाने के लिए हमारे को तो कोडिंग आनी चाहिए, ठीक है। तो कोडिंग की ज़रूरत नहीं होती यार वेबसाइट बनाने के लिए, ठीक है। मैंने खुद ने मेरी जो वेबसाइट है वर्डप्रेस पे देखी है, अभी जाकर तुम चेक कर लेना, इतनी शानदार वेबसाइट है, ठीक है। और काफ़ी तरह की वेबसाइट वर्डप्रेस पे बनती है। Thirty three percent market capture कर चुका है वर्डप्रेस, ठीक है। तो बिजनेसेस की काफ़ी सारी वेबसाइट यहाँ पर वर्डप्रेस पे बनती है। तो वही चीज़ उसमें मेरे तीन चार हज़ार रुपये डोमेन नेम और होस्टिंग के लगते हैं, जैसे coaching of India dot com, ठीक है, ये डोमेन नेम हुआ, ठीक है। फिर हमारी जो वेबसाइट होती है वो कहीं पड़ी रहती है, जिस वजह से तो इंटरनेट पे लाइव रहती है, तो वो कोई क्लाउड प्लेटफॉर्म पे पड़ी रहती है, उस वजह से वो कोई सर्च करता है मेरी वेबसाइट, तो वो जितनी भी मेरी वेबसाइट की फाइल्स होती है वो क्लाउड पे होती है, तो वो होस्टिंग होती है। तो वो चीज़ हमें ख़रीदनी पड़ती है। होस्टिंग क्या हुई, एक क्लाउड स्टोरेज, ठीक है, उसको हमको ख़रीदना पड़ता है।
इस तरीके से हमारी वेबसाइट इंटरनेट पर लाइव होती है, ठीक है। कोई भी सर्च कर सकता है, हमारी हमारी वेबसाइट देख सकता है, ठीक है। तो ये बात हो गई यार, वेबसाइट तुमने बना ली, ठीक है। अब अगर तुम्हें ऐप डेवलपमेंट सीखना है तो तुम फिर एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट सीख कर अपनी एक ऐप भी लॉन्च कर सकते हो गूगल प्ले स्टोर पे, ठीक है। ये बात की चीज़ है यार, मैं तुम्हें सजेस्ट करूँगा वेबसाइट से स्टार्ट करो। अगर तुम्हें एंड्रॉयड नहीं आता वो भी तुम खुद सीख सकते हो, ठीक है। अगर एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीख लो और प्ले स्टोर पे पब्लिश कर दो तो लगभग शायद अट्ठारह सौ उन्नीस सौ रुपये ऐसे charges होते हैं आपको प्ले स्टोर के फर्स्ट ऐप पब्लिश करने के। वो एक बार लगता है आठ सौ, अट्ठारह सौ, उन्नीस सौ। उसके बाद आप प्ले स्टोर पे कितनी भी कितनी भी ऐप्स अपनी अपलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये बात हो गई अगर आपको ऐप के थ्रू जाना है या फिर आपको वेबसाइट के थ्रू जाना है। मैं वेबसाइट के थ्रू गया था। उसके अलावा भी यार मैंने काफ़ी और सारे बिजनेस अपने सेकेंड ईयर में जैसे ही मैं आता स्टार्ट किए थे। अभी भी सेकेंड ईयर ही चल रहा है BCA का, अभी आगे भी देखते हैं क्या होता है, क्या हो सकता है, पर कोशिश करते रहना यार और कुछ ना कुछ एक चीज़ स्टार्ट करो, ठीक है। ज़रूरी नहीं है, हो सकता है तुम्हारा जो startup हो, जो सक्सेसफुल हुआ है वो 25 साल की एज में हो, पर अभी जब तुम फर्स्ट और सेकेंड ईयर, जब तुम्हारी उम्र 18-19 है, मेरी भी 19 साल उम्र है, ठीक है, 18-19 की उम्र, तब तुम अगर 10 बार फेल हो जाओगे तो 11वीं बार जब तुम 25 साल के हो गए, ठीक है, तब तक तुम सक्सेस की तुम्हारी कितनी गारंटी हो सकती है, ठीक है। तो यही चीज़ है यार, startup करो अभी से। यार how much money you need to start a startup, ठीक है। आपको ज़्यादा लाखों रुपए नहीं चाहिए, ठीक है। आप 5000 से भी अपना एक startup स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। स्टार्ट करने के लिए मैंने तुम्हें प्रोसीजर बता दिया, एक वेबसाइट बनाओ या फिर एक ऐप बनाओ, वो हर चीज़ तुम खुद सीखो। उसके बाद में दूसरा पार्ट होता है यार हमारा Marketing का पार्ट, ठीक है। तो Marketing का पार्ट तुम कहाँ से देख सकते हो, तो Marketing यार तुम खुद सीख, खुद से सीख सकते हो, डिजिटल Marketing, ठीक है। स्टार्ट करो फेसबुक ऐड, इंस्टाग्राम। अब फेसबुक ऐड से तुम इंस्टाग्राम पे भी ऐड चला सकते हो, ठीक है। तो उसमें तुम्हें फिर देखना है कि हमें कैसे ऐड चलाने हैं, तो उसके लिए तुम्हें एक स्ट्रेटजी सीखनी होगी। तुम हायर भी कर सकते हो यार, पर मेरा पर्सनल ये रहेगा, अगर तुम्हारा किसी एक दोस्त को बोलो या तो दो तीन दोस्त मिलके स्टार्ट कर लो, किसी को वेबसाइट बनानी आती हो, किसी को डिजिटल Marketing आती हो, दोनों मिलके स्टार्ट कर सकते हो, नहीं तो तुम खुद भी सीख सकते हो। मैंने डिजिटल Marketing और वर्डप्रेस से वेबसाइट बनाना खुद से ही सीखा है, ठीक है, और सब कुछ मैंने सीखा है। कुछ कोर्सेज भी ले सकते हो, पर जब मैंने सीखा था यार फर्स्ट ईयर में, तब इतने कोर्सेज अवेलेबल, अवेलेबल नहीं थे, रिसोर्सेज इतने फ्री अवेलेबल नहीं थे, तो मैंने पेड कोर्सेज भी खरीदे हैं जहाँ मुझे ज़रूरत पड़ी स्ट्रेटजीज़ की, तो स्ट्रेटजीज़ और मैंने पेड कोर्सेज से सीखी। बट आज के ज़माने में यार यूट्यूब पे बहुत, मतलब फ्री में भी बहुत तगड़ा वाला कंटेंट अवेलेबल है, ठीक है। अगर समय बचाना चाहते हो तो पेड कोर्स खरीद लो, नहीं तो अगर तुम 2-3 महीने लगाओगे डिजिटल Marketing, तुम एक बेसिक चीज़ें सीख सकते हो, ठीक है। कम से कम 6 महीने लगेंगे अगर तुम डिजिटल Marketing स्ट्रेटेजीज़ और इन सबको मास्टर करने में। तमें, तुम्हें जब तक डिजिटल Marketing नहीं आ सकती तब तक तुम खुद से पैसे खर्च नहीं कर सकते। जैसे कि तुमने पैसा खर्च किया, उसके बाद तुमने ऐड पे पैसा खर्च किया, उसके बाद तुम्हें वहाँ से कुछ रिजल्ट्स मिलते हैं, उससे तुम्हें पता चलता है तुम्हें कितनी डिजिटल Marketing आती है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर यार कोर्स कौन कौन सा हमारे पास अवेलेबल है। तो यहाँ पर तुम startup ऑफ इंडिया यार गवर्नमेंट ने निकाला एक नया कोर्स, वो भी जाकर तुम चेक कर सकते हो कहाँ मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा, नहीं तो start, startup course by government of India upgrade के साथ कोलेबरेट करके उन्होंने कोर्स बनाया। ये कोई प्रमोशन नहीं है यार, ठीक है, प्रमोशनल वीडियो नहीं है। अगर प्रमोशनल वीडियो होगा तो मैं बता दूंगा, ठीक है। ये सब आ, मतलब मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ क्योंकि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोर्स है, बिल्कुल फ्री कोर्स है, ठीक है। प्रमोशन भी किसका करूँगा मैं, ठीक है, तो वो बिल्कुल फ्री कोर्स है, डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिलेगी। उस कोर्स में यार तुम्हें कुछ कुछ चीज़ें पता चल जाएगी, जैसे तुम्हारा आइडिया आया तुम्हारे पास कोई, उसको इम्प्लीमेंट तुम्हें कैसे करना है, ठीक है, फंड तक फंड तुम्हें कैसे मिलेंगे, इन्वेस्टर तक तुम्हें कैसे पहुंचना है, ठीक है, सारी चीज़ें, लीगल फॉर्मेलिटीज़ तुम्हें पता चलेगी उस कोर्स से रिलेटेड। थोड़ी सी मैं यहाँ पर तुम्हें बता देता हूँ, वो चार वीक का कोर्स है यार, तुम फ्री में अवेलेबल है, इंग्लिश लैंग्वेज में भी है, हिंदी में भी है, तो कोई बहाना नहीं है तुम्हारे पास कि भाई हमें इंग्लिश नहीं आती, हम नहीं पढ़ सकते, ठीक है। हिंदी में भी अवेलेबल है, इंग्लिश में भी अवेलेबल है, जाकर चेक कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। उस कोर्स को करने के बाद में तुम्हें यार लीगल तरीके पता चल जाएंगे। और बताऊँ यार, तो यार तुम तुमने कोई भी startup एक स्टार्ट किया तो तुम्हें मान लो तुम्हारी एक साल के अंदर जो तुम्हारी सेल्स है, मैं प्रॉफिट नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ सेल्स, वो चालीस लाख, पहले बीस लाख था शायद, अब चालीस लाख हो चुका है। अगर तुम्हारी इतने की सेल्स हो रही है पर ईयर की, तो फिर तुम्हें अपनी कंपनी को रजिस्टर कराना पड़ेगा और वो जीएसटी नंबर वगैरह वो सब लेने पड़ेंगे, उससे पहले ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। मैंने भी अगर मैं ऑनलाइन कोचिंग स्टार्ट करी थी तो उसमें कोई ऐसा ऐसा कुछ कंपनी रजिस्टर नहीं कराई थी, उसके लिए सात हज़ार रुपये charges होते हैं आपके, ठीक है। आप जाकर रजिस्टर करा सकते हो, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से भी आप अपनी कंपनी को रजिस्टर कर सकते हो। तो उसमें वो ज़रूरत नहीं है कि अभी आपको अभी से सात हज़ार करनी है। जब आपकी एक अच्छी इन्वेस्टमेंट आ गई, जब आपने वहाँ से पैसा कमा लिया, उसके बाद जाकर आपको अपनी कंपनी को रजिस्टर कराना है। अब बात करते हैं यार, तुम अगर BCA के स्टूडेंट हो या BSc IT के, जो भी computer science के अगर तुम स्टूडेंट हो college के, तो तुम कैसे अपनी कंपनी को स्टैब्लिश कर सकते हो। तो तुम्हें करना क्या है यार, सबसे पहले तो तुम काम करना स्टार्ट करो फ्रीलांसिंग से। फ्रीलांसिंग पे मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, ये पार्ट है यार BCA के बाद career options after BCA playlist का। प्लेलिस्ट की लिंक भी आई बटन पे है, नहीं तो चैनल पे जाकर तुम चेक कर सकते हो। दो तीन वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ फ्रीलांसिंग पे, स्टार्टिंग में क्लाइंट्स कैसे लेते हैं, सब चीज़ उस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन की है। स्टार्ट करो फ्रीलांसिंग से, जब तुम्हारे पास एक इनफ क्लाइंट आ जाए तो ठीक है, अगर नहीं आते हैं इनफ क्लाइंट फ्रीलांसिंग में, तुम स्टार्टिंग में college के दौरान फेल होते हो, तो फिर क्या कर सकते हो, एक जॉब पकड़ लो, प्लेसमेंट ले लो, दो तीन साल उस कंपनी में काम करो या फिर पाँच साल उस कंपनी में काम करो, उसके बाद में काम सीखो, उसके बाद फ्रीलांसिंग के क्लाइंट्स बनाओ, ठीक है। सात हज़ार रुपये में यार तुम्हारी कंपनी रजिस्टर हो जाएगी, ठीक है। ज़रूरी नहीं है तुम्हारे को ऑफिस खोलने की ज़रूरत है, ठीक है। सात हज़ार रुपये में अपनी कंपनी को रजिस्टर कराओ, फ्रीलांसिंग काम क्लाइंट्स उठाना स्टार्ट करो, लिंक्डइन से क्लाइंट्स मिल सकते हैं, ठीक है। और बाकी तरीके मैंने उस आई बटन वाली फ्रीलांसिंग वीडियो में बताए हैं।
तो वैसे तुम्हें क्लाइंट्स मिल सकते हैं, तुम एक कंपनी स्टार्ट कर सकते हो। कंपनी किस किस तरह की तुम स्टार्ट कर सकते हो, तो सबसे पहले एक तुम डिजिटल Marketing की एजेंसी स्टैब्लिश कर सकते हो, ठीक है। एक तुम सॉफ्टवेयर कंपनी बना सकते हो जिसमें तुम सॉफ्टवेयर बना रहे हो। एक तुम वेब डेवलपमेंट की भी एक अलग कंपनी बना सकते हो जिसमें तुम सिर्फ वेबसाइट्स ही दे रहे हो, ठीक है। ऐसा भी तुम कर सकते हो। एक डिजिटल Marketing एजेंसी तुम, तुमने खोली है, सिर्फ हॉस्पिटल्स को तुम अपनी सर्विस देते हो, तो एक तुम पर्टिकुलर एक नीश में चले गए, उसकी तुम्हारी वो कंपनी है। एक कंपनी तुम ऐसी भी कर सकते हो यार कि तुम जैसे तुम कोई बड़े एरिया को तुम सिर्फ सर्विस दे रहे हो, ठीक है, तुम इंडिविजुअल लोगों को सर्विस नहीं दे रहे हो कि कोई किसी एक इंडिविजुअल शॉप ओनर है तो तुम उसमें सर्विस नहीं दे रहे हो, तुम एक पूरे मॉल को, जो एक मॉल है उसमें जितनी भी शॉप्स है तुम सबको एक सर्विस दे रहे हो। तो वैसे भी तुम एक डिजिटल Marketing एजेंसी भी खोल सकते हो। वेब डेवलपमेंट की तुम वेबसाइट्स बना के दे रहे हो, ये कंपनी भी तुम खोल सकते हो। उसके अलावा तुम अगर तुम्हें कॉर्पोरेट जैसी कंपनीज खोलनी है तो उसके लिए फिर तुम्हें यार कंपनी में जाकर काम करना पड़ेगा। तीन चार साल वहाँ पर काम देखो कैसे क्या होता है, फिर फ्रीलांसिंग क्लाइंट्स उठाओ लिंक्डइन से। जब तुम्हारे पास क्लाइंट्स होंगे सात हज़ार रुपये में कंपनी रजिस्टर करो, काम स्टार्ट करो, अपने तीन चार बंदों को हायर कर लो, रिमोटली वो काम करें, मेक श्योर वो रिमोटली काम करें। तुम्हें अभी ऑफिस नहीं खोलना है, ऑफिस कब खोलना है अभी बताता हूँ। ऑफिस तुम्हें खोलना है जब तुम्हारे पास एक प्रॉपर फंडिंग हो, तुम्हारे महीने का मतलब तुम्हारे एक साल में तुम एक साल तक ये चीज़ कर रहे हो फ्रीलांसिंग, ठीक है, उसके बाद तुम्हारे महीने के इतने क्लाइंट्स आ रहे हैं कि जिससे तुम अपनी सैलरी भी दे पा रहे हो, प्लस तुम्हारा भी निकल रहा है प्रॉफिट कुछ, और फिर तुम्हारे पास एक्स्ट्रा और फंड है कि मैं ऑफिस में इसको कर सकता हूँ, तब करो। और अगर नहीं भी ज़रूरत है तो मत करो, रिमोटली ही चलने दो, ठीक है। अगर तुम्हें ज़रूरत होती है ऑफिस की तो करो, ज़्यादातर ये कोशिश करो यार कि रिमोटली करो। रिमोटली करने के यार फ़ायदे क्या हैं, एक तो तुम्हारा फ़ायदा होगा कि तुम्हारा ऑफिस का खर्चा बचेगा, प्लस इलेक्ट्रिसिटी वगैरह ये सब चीज़ें बचेगी, प्लस वो जो एम्प्लॉय है उसको भी फ़ायदा होगा तुम उसको ज़्यादा सैलरी दे सकते हो, क्योंकि ये जो ये जब तुम्हारे खर्चे बचेंगे बिजली वगैरह के, ये तुम उसको सैलरी में दे सकते हो, ठीक है। तो विन विन सिचुएशन है, उसको भी फ़ायदा होगा। और काफ़ी लोग प्रीफर करते हैं वर्क फ्रॉम होम रिमोटली काम करना, तो ये एक बेस्ट ऑप्शन तुम्हारे लिए हो सकता है। तो after college तीन चार साल पाँच साल अपनी कंपनी में काम करो और उसके बाद देखो तुम कोई एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री में भी घुस सकते हो, जैसे फैशन इंडस्ट्री में तुम घुस सकते हो, ज़रूरी नहीं है अगर तुम्हें आईटी से रिलेटेड घुसना है तो मैंने ही बताया था, और ऐसी अपनी एक कंपनी स्टार्ट कर सकते हो। तो कैसा लगा यार ये वीडियो कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कमेंट ज़रूर करना, और अपने दोस्तों के साथ, college के दोस्तों के साथ स्टार्ट इसको शेयर कर देना। प्लेलिस्ट ज़रूर से चेक कर लेना, कैरियर ऑप्शंस, इस प्लेलिस्ट में काफ़ी और वीडियोस मैं ऑलरेडी डालने वाला हूँ। इसके अलावा एक और प्लेलिस्ट है B C M C series, उसमें मैंने टॉप कॉलेजेस B C M C के बारे में बताया है। आने वाले समय में और वीडियोस आने वाली है, so make sure you subscribe this channel. तो तब तक के लिए चलते हैं यार, this is Tushar Badeewal signing off.